हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम आनंद कुमार है और मैं अपने 12 साल के economics के टीचिंग एक्सपीरियंस के साथ में आपके सामने यूट्यूब पर सेशन लेकर के आ रहा हूं BCom program semester five principle of micro economics. आइए बात करते हैं हम आज के टॉपिक पर कि क्यों सबसे ज्यादा बैक economics में बच्चों की आती है, क्यों सबसे स्टूडेंट्स economics में फेल होते हैं, उसके पीछे क्या कारण है। अब सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि जब ऐसे सब्जेक्ट्स जिसके अंदर न्यूमेरिकल्स हैं, like मैथ्स एंड स्टैट्स हो गया, और भी सब्जेक्ट्स में न्यूमेरिकल से पूरा का पूरा आपका सब्जेक्ट ही भरा हुआ है, वो उस सब्जेक्ट्स के अंदर स्टूडेंट पास हो रहा है, लेकिन economics में फिर क्यों फेल हो रहा है स्टूडेंट? वो इस वजह से क्योंकि बच्चा एक गलत अजम्पशन लेकर के चल रहा है। क्या लेकर चल रहा है? जैसे ही बुक लेकर के आते हैं, उसका आप सिलेबस देखते हैं तो सिलेबस में आपको ये मिलता है जो कि अभी आपके सामने प्रिंसिपल ऑफ micro economics में है। ये आपका सिलेबस है सेमेस्टर फाइव का। इस सिलेबस को अगर आप देखते हैं तो सिलेबस में क्या है? प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी है, डिमांड एंड सप्लाई है, elasticity of demand and supply है। ये आपका जो है आपके सामने सिलेबस है। कंज्यूमर थ्योरी है, चाहे वो कार्डिनल अप्रोच हो चाहे वो ऑर्डिनल अप्रोच हो, मतलब यूटिलिटी अप्रोच या फिर डिफरेंस कर्व। तो आप जो सिलेबस को देखते हैं तो आपका एक माइंडसेट होता है कि ये तो वही है जो कि हमने अपने एकेडमिक में इसको पहले पढ़ा हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बस हमें इस बार रिवीजन रिवीजन लेना है और इसको हम कवर कर लेंगे। इसलिए सब्जेक्ट को उठा करके बच्चा साइड में रख देता है और बाकी सब्जेक्ट्स पे अपना जो है फोकस करता है जिसको लेकर के वो अवेयर है। इसी वजह से उन सब्जेक्ट के अंदर वो पास होता है। इसको उठा के साथ में साइड में रख दिया और पेपर से दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले, वन वीक पहले वो उठाता है कि चलो रिवीजन लेते हैं, हमने पहले पढ़ रखा है। लेकिन जब वो रिवीजन लेते हैं, रिवीजन लेने के लिए जब वो सिलेबस से आगे बढ़ते हैं, फिर जो वो देखते हैं वो फिर उनके लिए एक पैनिक क्रिएट करता है, क्योंकि आगे आप क्या देखने वाले हैं मैं आपको वो आज दिखाता हूं। देखिए आगे आप देखने वाले हैं सिलेबस के अंदर, सिलेबस तो खोला, आपको लगा ये एकेडमिक है, पर अंदर कंटेंट क्या है इसके अंदर? डिमांड एंड वाटर पैराडॉक्स, ये आपने कहां पढ़ा? पेपर में यही आता है। आपके कंटेंट क्या है? आपका है derivation of demand curve with the help of indifference curve. आपने लॉ ऑफ डिमांड पढ़ा है वहां पर, आपने इंडिफरेंस कर्व पढ़ा, लेकिन डिमांड कर्व पर डेरिवेशन देना है इंडिफरेंस कर्व की हेल्प से, ये कहां पढ़ा? पेपर में तो ये आएगा। तो इसलिए यहां पर अंदर का कंटेंट आपका बिल्कुल चेंज नजर आ रहा है। आप बताइए, अगर प्रोडक्शन कॉस्ट के अंदर आपने basically marginal cost, total cost, average cost, ये सब चीजें आपने वहां पर पढ़ा है, लेकिन यहां पर आ क्या रहा है? आइसो क्वांट आपके पास में आ रहा है, आइसो कॉस्ट लाइन आपके पास में आ रहा है। तो ये जो नई चीजें हैं ना, और ये मैक्सिमम सारी चीजें आपको अंदर का कंटेंट आपको नया मिलेगा। तो वन वीक पहले तो ये कवर करना बड़ा जो है ये पॉसिबल नहीं है, और है भी तो बहुत मुश्किल है। तो उस वजह से, एक गलत अजम्पशन की वजह से ये एक ऐसा सब्जेक्ट बच्चे के लिए बन जाता है जिसमें सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स के बैक आती है। इसलिए मैं आपको टाइम पे बिल्कुल आपके साथ में टाइम पर कोर्स भी लेकर के आ रहा हूं, यूट्यूब पर मैं आपके साथ में सेशन भी लेकर के आ रहा हूं, principle of micro economics BCom program semester 5। और हमारा सफर यहां पर जीरो से हीरो तक का होगा। मैं ये अजम्पशन लेकर के आपको पढ़ाऊंगा कि इससे पहले आपके पास में economics नहीं थी। बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल बेस से स्टार्ट करेंगे, जीरो से अपना सफर स्टार्ट करेंगे और हीरो तक की अपनी जर्नी को हम तय करेंगे और economics में फुल स्कोर की तरफ जाएंगे। आंसर कैसे लिखना है, डायग्राम कैसे बनाना है और हमें किस तरीके से चीजों को लिखना है, क्योंकि अगर आप देखेंगे, अगर डायग्राम की प्रैक्टिस की नीड होगी आपको तो डायग्राम किस तरीके से बनेंगे इसके पीछे लॉजिक पे चर्चा करेंगे। ये जो नई नई चीजें आप देख पा रहे हैं यहां पर आइसोक्वांट, तो ये सारी चीजें आपके सामने नई आपको देखने को मिलेंगी। तो ये सेशन मैं आपके साथ में लेकर के आ रहा हूं। Thank you, thank you so much. और सेशन को like एंड शेयर कर दें और इन्फॉर्म कर दें कि भाई प्रिंसिपल ऑफ micro economics का इंतजार हुआ खत्म। Thank you, thank you so much.